Hello everyone, welcome to round table study. तो देखो बच्चे, स्टार्ट करते हैं। यहाँ से हमारा जो है Sulphur वाला पोर्शन स्टार्ट हो रहा है। ऑक्सीजन फैमिली की हम लोग बात करते हैं, class twelfth chemistry P block elements हम लोग पढ़ रहे थे, ठीक है। तो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे sulphur and its allotropic form की, है ना। एलोट्रॉपिक फॉर्म मतलब आपको पता है। तो बेसिकली हमारा जो Sulphur है जनरली दो तरीके का ये allotrop फॉर्म शो करता है, एक आपका रॉम्बिक और एक आपका मोनोक्लिनिक। उसके बाद इसके अलावा अदर और भी आपके Sulphur के कुछ एलोट्रॉप्स होते हैं, जैसे कि हम एक प्लास्टिक Sulphur के बारे में पढ़ेंगे तो ये हमारे अदर फॉर्म में ही आ जाएंगे। क्लियर है? तो आपको क्या करना है, चीज़ों को आपको नोट डाउन करते चलना है, अपना जो भी आपको स्क्रीन में दिखाई दे उन सारी चीज़ों को अपनी कॉपी में आपको लिखते चलना है, ठीक है। चलो देखो स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चे स्टार्ट करते हैं sulphur and its allotropic form. Heading लगा लो आप, sulphur and its allotropic form. तो करना क्या है, कुछ नहीं, सिंपल सी चीज़ों को समझते चलना है। ये सब सारी बातें फैक्चुअल बातें हैं, आपको इनको समझने की ज़रूरत है और याद रखने की ज़रूरत है, ठीक है। देखो Sulphur के बारे में अगर हम बात करें तो हमारे ये 16 ग्रुप फैमिली का सेकेंड मेंबर है, ऑक्सीजन के बाद ये सेकेंड नंबर पर आता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप सभी बच्चे I hope आप इसका निकाल लोगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P four हो जाएगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। और एंशिएंट टाइम में इसको जो है मेडिसिन पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जाता था, ठीक है, और जम्स वगैरह को मारने के लिए भी यूज़ किया जाता था मेडिसिन, है ना। तो ये एंशिएंट टाइम की फ़िलहाल हम बात कर रहे हैं। अब अकरेंस की थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि कैसे कैसे हमारा ये देखो किस नेचर में एग्जिस्ट करता है। तो जनरली हमारा जो Sulphur, Sulphur है वो, अ, जो है हमारे कंबाइंड स्टेट में, अ, ज़्यादा जो है मतलब कंबाइंड स्टेट में बहुत ज़्यादा जो है मिलता है और फ्री स्टेट में बहुत ही कम होता है। तो अगर हम बात करें, देखो कंबाइंड स्टेट की बात करते हैं, तो कंबाइंड स्टेट में जैसे हमारे ये सल्फाइड के फॉर्म में मिलता है, ठीक है, सल्फाइड ऑफ मेटल्स, जैसे कि, अ, ज-, अ, जिसको आप सल्फाइड ओर कहते हो, है ना। सल्फाइड ओर में जैसे आपका क्या क्या एग्जांपल आ जाएगा, जैसे कॉपर पायराइट इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कॉपर पायराइट, आपको इसको याद रखना है, copper pyrite C U two S, ठीक है। जिसमें, अ, देखो ये आपका, अ, चीफ ओर ऑफ कॉपर भी कहलाता है, ये अलग-अलग टर्म से भी जाने जाते हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी है, इनको आप जो है अंडरलाइन कर लेना, इनको बढ़िया सा अंडरलाइन कर लेना। तो चीफ ओर ऑफ कॉपर क्या है आपका, कॉपर पायराइट्स है। उसके बाद आयरन पायराइट है जिसको हम एफ ई एस टू कहते हैं, iron pyrite F E S two, zinc blende Z N S कहते हैं, गैलेना पी बी एस कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके कॉपर, अ, ये आपका जो है ये आपका कंबाइंड स्टेट में कॉपर की अभी हम बात कर रहे हैं, और कौन सा हम सल्फाइड ऑफ मेटल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा हमारा होता है सल्फेट, ध्यान से समझो, अभी हम बात करते हैं सल्फाइड ऑफ मेटल्स की, ना हम बात कर रहे हैं सल्फेट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सल्फेट में देखो जैसे कि आपका ये जिप्सम, जैसे C S O four two S two important है, सब फॉर्मूले और इनके नाम पूछ देगा, ऑप्शन में ऐसे चार ऑप्शन दे देगा, तो बस अगर नहीं पढ़े रहोगे तो ऐसे मुंह बना लोगे, हाय सर अब क्या करें, ये तो सर गड़बड़ हो गया, पढ़ लेना चाहिए था। तो इसलिए इनको चीज़ों को कहीं अलग से लिख करके जहाँ पर भी स्टडी करते हो वहाँ पर आप इसको हैंग कर दो, टांग दो, लटका दो, ठीक है, और बार बार इनको देखो। उसके बाद देखो बेराइट्स होता है, बी एस ओ फोर होता है। उसके बाद Epsom salt, M G S O four into seven H two O, ग्लोब्यू, Glauber, Glauber salts, Glauber salts ही कहेंगे इसे, N A two S O four into ten S two O. तो ये सारे के सारे हमारे जो Sulphur हैं वो कंबाइंड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहे हैं। कैसे स्टेट में एग्जिस्ट कर रहे हैं सर? कंबाइंड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद Sulphur हमारा फ्री स्टेट में ही पाया जाता है, जैसे कि अब फ्री स्टेट में कह लो या अदर, जो अदर और भी जैसे फॉर्म हो सकते हैं, जैसे कि जो प्रोटीन है, प्रोटीन्स में भी जैसे क्या होता है, Sulphur हैं, हेयर्स हैं हमारे जो हेयर हैं, वूल्स हैं, गार्लिक, गार्लिक जो लहसुन होती है उनमें भी Sulphur बहुत ज़्यादा अमाउंट में होता है, ऑनियंस में भी होते हैं, मस्टर्ड, एग, एग्स में भी होते हैं। तो इन सब चीज़ों में भी Sulphur एग्जिस्ट करता है। तो ये हमने बात कर ली अकरेंस ऑफ Sulphur की। ना हम लोग बात करते हैं allotropic फॉर्म ऑफ Sulphur, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग हमें आपको क्या डालनी है, allotropic form of sulphur. Allotropic form of sulphur का मतलब आ, वही हो गया कि जिसका जो, आ, जो मतलब देखो जो प्रॉपर्टीज़ है वो स्ट्रक्चर के साथ साथ क्या हो जाए, स्ट्रक्चर बदलेगी तो प्रॉपर्टीज़ भी क्या होगा उसका चेंज हो जाएगा, है ना। That is हमारा वो क्या कहलाता है, allotropic फॉर्म हमारा कहलाता है। तो जनरली, जनरली हम लोग देखो दो ही की बात करेंगे, एक हम बात करेंगे rhombic sulphur की, एक हम बात करेंगे monoclinic sulphur की, ठीक है। rhombic sulphur को हम लोग अल्फा Sulphur के नाम से जानते हैं और monoclinic sulphur को हम लोग बीटा Sulphur के नाम से जानते हैं। और ये जो आपका पोर्शन है ये आपका अदर फॉर्म में आएगा, ध्यान समझना। ये जो प्लास्टिक Sulphur हमने ऐसे जनरली लिख दिया है बट ये आपका अदर फॉर्म में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप हेडिंग लगाओ rhombic sulphur. देखो rhombic sulphur की देखो अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा कुछ खास बातें नहीं हैं इनके बारे में, ठीक है। आप इनके बारे में पहले ही पढ़ चुके हो, है ना। पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर जो हमारा जो होता था, तो rhombic sulphur देखो क्या, it is the most common. हाँ, इंपॉर्टेंट बात है कि rhombic sulphur और monoclinic sulphur में ये जो rhombic sulphur है ये मोस्ट कॉमन स्टेबल आपका जो है वो Sulphur का फॉर्म है, ठीक है। Sulphur का जो सबसे मोस्ट स्टेबल फॉर्म है वो कौन सा है, rhombic sulphur है। It is also known as octahedral sulphur. इसको हम लोग और किस नाम से जानते हैं, ऑक्टाहेड्रल Sulphur के नाम, Sulphur के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ की देखो बात करते हैं। प्रॉपर्टीज़ क्या है कि इट इज़, हम्म, देखो शोर बहुत ज़्यादा हो रहा था, it is bright yellow in colour, ठीक है। याद रखना है, है ना, ये सब याद रखने वाली बातें भाई, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको एक भस्म बना दें, इन सब सारी चीज़ों को एक पेज में लिखो, इनको जलाओ, भस्म बनाओ, मतलब ठीक है, अम्ल बनाओ और उनको पी जाओ, याद हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा, आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। Its melting point is 385.8 kelvin. ये ध्यान रखना बहुत ज़्यादा, अभी, अभी, अभी हम इसका बहुत ज़्यादा देखो अभी यूज़ करेंगे कि rhombic sulphur से हम लोग monic sulphur, sorry monoclinic sulphur में और फिर monoclinic sulphur से rhombic sulphur में देखो अभी कैसे आएंगे, है ना। अच्छा, इट्स स्पेसिफिक ग्रेविटी, इसकी जो स्पेसिफिक, ये सब सारे नंबर्स हैं तो आपको याद ही रखने पड़ेंगे। स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है, 2.06 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। अच्छा, it is insoluble in water, water में ये बहुत ज़्यादा सॉल्युबल नहीं है या इनसॉल्युबल है, बट डिसॉल्व इन बेंजीन। तो बेंजीन अल्कोहल ये सब आपके क्या है, सब आपके जो है नॉन पोलर आपके ये सब सॉल्वेंट्स हैं, ठीक है।
तो बेंजीन अल्कोहल में सब क्या हो जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं। It has low thermal and electrical conductivity, ठीक, इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी और इसकी जो थर्मल, जो, क्या ऐसे कह लो कि इसकी थर्मल कंडक्टिविटी और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी काफ़ी लो होती है। देखो स्ट्रक्चर की बात करें तो ऑक्टा, इसका नाम ही क्या है, आपने क्या पढ़ा था स्टार्टिंग में, ऑक्टाहेड्रल पढ़ा था ना, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल आपने Sulphur पढ़ा था। तो ऑक्टाहेड्रल that means जो, अ, ये एस एट यूनिट को मिला करके क्या किया होगा, जैसे अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे तो आपने ये देखा था, आपने पहले भी देखा था कि जो एस एट टाइप का जो Sulphur होता है वो क्या करता है, वो एक पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है, क्या बनाता है, पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर, जो कि आप पहले ही बता चुके हो। इनके, इनके बीच की जो बॉन्ड लेंथ है वो 204 पिकोमीटर और इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल है वो 107 डिग्री होता है। ये हम बात कर रहे हैं स्ट्रक्चर की, इसमें और ज़्यादा कुछ करना नहीं है, क्या कर सकते हैं आप बताइए, ऐसे तो करना है। क्राउन, जिसको हम लोग क्राउन रिंग स्ट्रक्चर के नाम से भी जानते थे, ठीक है, puckered ring structure, crown structure, crown structure of sulphur, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली rhombic sulphur की। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं monoclinic sulphur की। देखो मोनिक, monoclinic sulphur जैसे क्या है कि, अ, जनरली देखो हम लोग क्या करते हैं ना, monoclinic sulphur को हम लोग rhombic sulphur से ऑब्टेन कर सकते हैं। कैसे करते हैं, तो करना क्या होता है, कुछ नहीं, जैसे आपने क्या किया, आपने rhombic sulphur को किसी एक, अ, <clears throat> जैसे उसमें आप अप, अपने किसी जैसे उसमें क्या कहते हैं उसको, डिश में आपने रख लिया। डिश मतलब समझते हैं ना, चाइना डिश, मतलब चाइना डिश। आप जब कभी लैब गए होगे तो लैब में आपने देखा होगा ये इस तरीके से एक चाइना डिश टाइप से ऐसा होता है, आपने उसमें रख लिया, ठीक है। अच्छा <clears throat> अब क्या किया हमने, उसको कूल किया, समझो बात को, ठीक है। rhombic sulphur को हमने क्या किया, मेल्ट किया पहले। rhombic sulphur को हमने क्या किया, मेल्ट किया। मेल्ट करके हमने उसको क्या किया, कूल किया, जब तक कि एक उसका क्रस्ट ना बन जाए ऊपर, वो मतलब टॉप पर क्या बन जाए, क्रस्ट ना बन जाए। क्रस्ट बन गया। अब क्या कर लेना है, अब हमें उस क्रस्ट में दो होल्स कर लेने हैं, ठीक है। दो होल्स कर लिया तो अब देखो ऊपर का क्रस्ट बना है ना, बाकी का जो रिमेनिंग लिक्विड होगा अंदर, ठीक है, उनको बाहर निकाल दो, उनको बाहर निकाल दिया, ठीक है। और अब क्या करेंगे कि हमारा वो जो, हमारा वो जो क्रस्ट फॉर्म हुआ है, <clears throat> ठीक है, वो क्या होगा, वो हमारा ट्रांसपेरेंट होगा। क्लियर है बात, क्या होगा, ट्रांसपेरेंट होगा। तो ये जो ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल है, समझना बात को, ये जो ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल मिला, कैसे मिला ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल, आपने rhombic sulphur लिया, उसको मेल्ट किया, उसको फिर जो है, उम, ठंडा किया, कूल्ड किया, जब तक कि क्रस्ट उसका मतलब जो है फॉर्म्ड नहीं हो गया। आपने उसके बाद क्रस्ट फॉर्म होने के बाद आपने उसमें दो होल्स किए और होल्स करने के बाद उसके जो भी रिमेनिंग लिक्विड थे उसने, मतलब जो भी बचे हुए लिक्विड थे उसमें उसको आपने निकाल दिया। तो निकालने के बाद जो भी आपका क्रिस्टल बच रहा है वो आपका ट्रांसपेरेंट है और इसी को हम लोग बोल रहे हैं क्या, monoclinic sulphur बोल रहे हैं, ठीक। <clears throat> तो ये जनरली ट्रांसपेरेंट नेचर के होते हैं, ये भी ध्यान रखना है आपको। प्रॉपर्टीज़ की बात कर लो तो ये भी जो है डल येलो कलर के ही होते हैं क्योंकि ये उसी से ही ऑब्टेन हुआ है। अच्छा, ये कार्बन डाइसल्फाइड में सॉल्युबल होता है और वाटर में इनसॉल्युबल होता है, ये भी उसी तरीके का नेचर शो करेगा, कार्बन डाइसल्फाइड में सॉल्युबल होगा, ध्यान रखना। और इसकी जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 393 केल्विन है। अब भाई बना तो ये उसी से है, rhombic sulphur से ही बना है, तो इसका भी जो स्ट्रक्चर होगा सर वो भी हमारे क्राउन स्ट्रक्चर की ही तरह होगा, यानी कि जो पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर था वो भी आपका, ये भी आपका उसी स्ट्रक्चर की तरह होगा, ठीक है। ये एसिड के फॉर्म में पाया जाएगा, एसिड मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में पाया जाएगा, और इसका भी जो स्ट्रक्चर होगा वो क्राउन स्ट्रक्चर की तरह ही होगा। ओके ना देखो अब हम लोग नेक्स्ट जो है, अच्छा एक थोड़ा सा हम लोग डिफरेंस समझ लेते हैं सर कि आखिर जब सर ये वैसा ही है, उसका स्ट्रक्चर भी वैसा है, तो सर आखिर फिर दोनों में फ़र्क क्या है? ये बात समझ में आ रही है आपको कि सिंपल सी बात है, आपको समझ में ये अब आपके, अ, अंदर ये क्वेश्चन भी अराइज होना चाहिए कि आखिर सर फ़र्क क्या हुआ। देखो both possess puckered ring structure but they are crystal. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है क्रिस्टल, जो कि आपने फर्स्ट चैप्टर जब आपने पढ़ा होगा, सॉलिड, सॉलिड स्टेट जब आपने पढ़ा होगा, तो वहाँ पर आपको ये चीज़ समझ में आ रहा होगा क्रिस्टल। तो इनके जो क्रिस्टल्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, समझ रहे हो ना। स्ट्रक्चर तो सेम है, रिंग स्ट्रक्चर तो सेम है। तो क्रिस्टल कहने का मतलब क्या है कि क्रिस्टल में हम लोग करते क्या है, क्रिस्टल में जनरली हम लोग आयंस, मतलब कि हमारे पास जो, हमारे पास जो, एक मिनट, हमारे पास जो पॉइंट्स होते थे, आपने जब पढ़ा था सॉलिड स्टेट तो आपने उसमें देखा था कि हमारा वो एक, हमारा ना क्या होता है, जो एटम्स होते हैं वो ढेर सारे पॉइंट्स से मिलकर के बने हुए होते हैं, ठीक है। तो इनमें पॉइंट्स का अरेंजमेंट अलग-अलग होता है, लेकिन ओवरऑल मिलाकर के जो स्ट्रक्चर बनेगा वो क्या होगा, सेम होगा। तो कैसे, अगर हम देखो बात करते हैं rhombic sulphur की सर, तो rhombic sulphur का स्ट्रक्चर जो है, जो क्रिस्टल है, इस क्रिस्टल की बात, ये हम क्रिस्टल की बात कर रहे हैं, स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहे हैं। तो rhombic sulphur का जो क्रिस्टल है वो कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है, मतलब कि वो एक, एक दूसरे से अरेंज्ड ऑर्डर में होंगे, समझ रहे हो ना, मतलब ऐसा होगा कि वो एक दूसरे को आपस में फिट कर लेंगे, समझ गए, एक दूसरे को आपस में फिट कर लेंगे। बट जो monoclinic sulphur के जो क्रिस्टल्स होते हैं वो एक दूसरे को फिट नहीं करते, उनका अरेंजमेंट एक दूसरे को फिट नहीं कर पाता, कुछ इस तरीके से। आरी बात में तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करके ये दो फिगर आपको बना लेने हैं। rhombic sulphur क्रिस्टल का ये आपका फिगर है और ये जो फिगर है वो आपका monoclinic sulphur का ये आपका क्रिस्टल फिगर है। स्ट्रक्चर नहीं है सर, स्ट्रक्चर तो दोनों का सेम होता है। देखो इन rhombic sulphur की बात करें, सेम वही बात मैंने आपको जो बताई है कि acid molecules are arranged that the ring fit comfortably और स्मगली इनटू ईच अदर, मतलब ये एक दूसरे को फिट कर जाएंगे। ये, ये देखो फिट है ना, एक दूसरे से क्या, क्या ना एक पैटर्न के फॉर्म में बन रहा है, एक फिट हो जा रहा है, लेकिन ये देखो ऐसा नहीं हो रहा है, है ना। तो ये क्या हो जा रहा है, ये एक दूसरे के ऊपर स्टैक्ड हो जा रहा है, स्टैक्ड, जैसे इसका ये स्टैक्ड हो गया, ये, ये इधर, ये इधर, इधर ना, जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में स्टैक्ड हो जा रहे हैं, है ना। तो यही बात मैंने यहाँ पर लिखी है, क्या लिखी है कि in monoclinic the crystal have needle like shape, needle like shape होते हैं, and arrangement is such that acid ring are stacked on top of each other. Simple सी बात है, ये आपको याद रखनी ही पड़ेगी, ये इसका एक्सप्लेनेशन है भाई, है ना। जनरली आपको मोस्टली बुक में ऐसे देखने को नहीं मिलेगा, बट देख लो, ठीक है, कई सारे बुक से ढूंढने के बाद ये सब सारी चीज़ें मिलती हैं।
ओके, नेक्स्ट देखो, अब हम इसके बारे में और क्या बता सकते हैं कि इट इज़ मोर क्लोजली, बता सकते हो क्या? ये जो rhombic sulphur का जो क्रिस्टल है, क्या बहुत ज़्यादा ये क्लोजली है? बिल्कुल, ये कम जगह लिया है और कम जगह में बहुत सारे इसके एटम्स, बहुत सारे इसके जो, अ, अ, पॉइंट्स हैं वो आ जा रहे हैं। ये देखो, ये बहुत ही ज़्यादा जगह लिया है और ज़्यादा जगह में जो है उतना ही पॉइंट्स जो है, अ, अपने आप को अरेंज कर पा रहा है, तो it is, uh, less closely packed, सही बात है। इसकी डेंसिटी, अच्छा सोचो, अगर ये लेस, अगर ये मोर क्लोजली पैक्ड होगा तो इसकी डेंसिटी क्या होगी बताओ, ज़्यादा होगी। और अगर ये लेस क्लोजली पैक्ड होगा तो इसकी डेंसिटी क्या होगी, कम होगी। तो ये सब आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी पूछ सकते हैं। हम ये डिस्कस क्यों कर रहे हैं सर, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये सब आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि किस क्रिस्टल का, मतलब कौन से Sulphur के allotrop का जो स्ट्रक्चर होता है वो डेंस होता है, क्या होता है, ये सब सारी चीज़ें पूछ सकता है। देखो it is more closely packed, अच्छा ये हो गया। अच्छा इसकी डेंसिटी तो होती कितनी है तो ये भी जान लो, 2.07 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है और इसकी 1.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। देखो मैंने पहले ही बताया था कि ये क्या होते हैं, इट इज़ ओपेक। भाई देखो इसके ये ज़्यादा ही डेंस है, है ना। अब, अब वहाँ से बात समझ में आ गई। यहाँ जैसे हमने कहा था ना कि हमारे जो monoclinic sulphur होते हैं वो ट्रांसपेरेंट नेचर के क्यों होते हैं। सिंपल सी बात आपको समझ में आई, कैसे बात समझ में आई, तो आपने इसका ये वाला जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है वो देख करके आपने बताया कि सर ये बहुत ज़्यादा डेंसली, अ, क्लोज पैक है, तो जिसकी वजह से ये ओपैक होगा। ओपैक का मतलब क्या होता है कि आप एक तरफ से दूसरी तरफ नहीं देख पाओ। लेकिन ये देखो ये तो बहुत ज़्यादा डेंसली क्लोज पैक नहीं है ना, ये लेस क्लोजली पैक्ड है, तो क्या होगा, ये ट्रांसपेरेंट होगा। ये एक तरफ से दूसरी तरफ आप देखोगे तो आसानी से जो है नज़र आ जाएगा क्योंकि ये ज़्यादा डेंस नहीं है। क्लियर है बात। तो वही चीज़ ये भी बता रहा है कि it is opaque because of closing, close packing. Packing जो हुई है वो क्या हुई, क्लोजिंग, क्लोज हुई है, और इट इज़ ट्रांसपेरेंट क्योंकि पैकिंग इसकी जो है वो क्लोज नहीं है। अच्छा, अब इन दोनों में एक बड़ा ही देखो गजब का रिलेशन है। जैसे होता क्या है कि, अ, ये जो हमारा जो rhombic sulphur है ये 369 केल्विन के नीचे क्या होता है, स्टेबल होता है। जहां आपने 369 केल्विन से अगर टेम्परेचर आपने बढ़ाया तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, monoclinic sulphur में कन्वर्ट हो जाएगा। और मोनोक्लिनिक का जस्ट मतलब इसका जस्ट आप इस वाले प्रोसेस का जस्ट आप उल्टा कर दो तो ये किसमें हो जाएगा, यही monoclinic sulphur आपका rhombic sulphur में क्रिएट हो जाएगा। आगे बात समझ में, तो देखो rhombic sulphur है, अभी मैंने क्या किया है कि इसका जो rhombic sulphur का जो मैंने टेम्परेचर है वो 369 से जो है, मतलब जो देखो ऐसा समझो कि जो टेम्परेचर है अभी वो 369 से कम है, समझ गए, ये, ये ग्रेटर देन है ना, ये इसका मतलब क्या है, मतलब ये, ये जो टेम्परेचर है ये क्या लेस है, तो अगर ये टेम्परेचर लेस है तो ये rhombic sulphur, अ, जो है, एक मिनट उल्टा हो गया, ऐसा समझो ये जो rhombic sulphur है अगर हम इसकी टेम्परेचर को 369 डिग्री से ज़्यादा बढ़ा दें तो इस सिंपल ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, मोनोक्लिनिक में। और अगर monoclinic sulphur है इसकी टेम्परेचर अगर हम सिक्स थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन से अगर कम कर दें, ठीक है, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये हमारा कन्वर्ट हो जाएगा rhombic sulphur में। जस्ट एक दूसरे के रिवर्सिबल ये होते हैं।
याद रहेगी बात, ठीक है, ओके चलो ये हो गया। अच्छा, उसके बाद मेरे ख्याल से एक आपका जो है और आना चाहिए, अदर फॉर्म भी आना चाहिए। हाँ ठीक है, अदर फॉर्म भी मैंने मेंशन किया, ठीक है ठीक है, अदर फॉर्म होना चाहिए भाई। अदर फॉर्म देखो पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है, कैटेना एस करके भी आएगा, है ना, साइक्लो एस सिक्स अभी आएगा आपका, ये इंपॉर्टेंट है। तो इंपॉर्टेंट नहीं, बहुत सारे अदर फॉर्म होते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है आपके एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट क्या है, साइक्लो एस सिक्स, ठीक है। ये ये चेयर फॉर्म में होता है, देखो कैसा फॉर्म लग रहा है, ऐसा लग रहा है कोई चेयर लगा करके ऐसे बैठ गया, नहीं इस तरीके से, ये जो है नहीं होता चेयर, एकदम मतलब ऐसे सो जाओ इस तरीके से, ठीक है। तो sulphur exist in a numbers of other allotropic modification containing six to twenty atoms per ring, ठीक है, सिक्स से लेकर के ट्वेंटी एटम्स, है ना। अच्छा, और इसका जैसे इस वाले रेंज में, इस वाले रेंज में यानी कि सिक्स से लेकर के ट्वेंटी तक की रेंज में जो सबसे इम्पॉर्टेंट फॉर्म है Sulphur का वो है साइक्लो एस सिक्स। क्या है? साइक्लो एस सिक्स, जिसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, चेयर फॉर्म का होता है। स्ट्रक्चर इसका कैसा होता है सर? चेयर फॉर्म का होता है, है ना। अच्छा, चेयर फॉर्म का तो इस तरीके से आप बना लोगे, बहुत आसान है। यहाँ बनाओ, यहाँ बनाओ, यहाँ थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा एक दूसरे के जस्ट, मतलब एक, मतलब एक दूसरे के परपेंडिकुलर नहीं लगना, थोड़ा सा हल्का सा ऐसे बढ़ा देना और बना लेना, बना लोगे ना, बहुत ईजी है। साइक्लो, तो ये साइक्लो आपका किसका एग्जाम्पल है, सिक्स से लेकर के ट्वेंटी तक के रेंज में ये आपका एग्जाम्पल है, है ना। अच्छा, इसमें एक और एग्जाम्पल है, जैसे एक और आपका होता है जैसे कैटना एस, इंपॉर्टेंट है ये भी। कैटना एस में ये क्या होता है कि number of chain polymers where N varies from two to five, मतलब Sulphur मतलब कि जो मॉलिक्यूल जैसे टू से लेकर के फाइव तक का जो चेन होगा, Sulphur का जो चेन होगा उसको हम लोग कैटना एस बोलेंगे। और यहाँ पर एन की वैल्यू वेरी करेगी कहाँ से लेकर के, एन की वैल्यू टू से लेकर के फाइव तक कुछ भी हो सकती है। तो ये हमारा कहलाएगा क्या, कैटना एस। अब देखो अगर हम बात करें कि आ, Sulphur देखो हमारा जो है वो डाई एटॉमिक स्पेसीज है। डाई एटॉमिक स्पेसीज मतलब समझ लो जैसे कि एस, जो हमारा जो एस टू है तो ये हमारा ना एक पैरामैग्नेटिक जो है मटेरियल की तरह एक्ट करता है। अब पैरामैग्नेटिक मटेरियल जैसे कि ऑक्सीजन भी आपका क्या शो करता था, पैरा। अच्छा, पैरामैग्नेटिक मटेरियल का आपको यहाँ पर मतलब समझ में आ रहा है ना, देखो क्योंकि ये पोर्शन थोड़ा सा आपके केमिस्ट्री में फर्स्ट चैप्टर में मेंशन था, बट वो सिलेबस से रिमूव्ड हो गया था, इस वजह से मैंने डिस्कस नहीं किया था। तो पैरामैग्नेटिक समझो होता क्या है, चलो कुछ नहीं, जनरली होता क्या, जैसे पैरामैग्नेटिक देखो आपने कहा सर Sulphur है, एस सिक्सटीन आप लिखते हो, तो इसका जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हो one S two, two S two, two P six, three S two और three P, three P four, ये होता है। तो देखो लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन है। लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है सर, सिक्स इलेक्ट्रॉन है। चलो आप अगर इसका बनाओगे तो ये हो गया आपका थ्री एस, दो इलेक्ट्रॉन इसमें रहेंगे। उसके बाद ये आप बनाओगे थ्री पी, इसमें आपके देखो कितने रहेंगे, चार इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार। अच्छा, इसमें डी ऑर्बिटल भी होगा जो कि सारा का सारा क्या होगा, वैकेंट होगा। फिलहाल तो अभी ग्राउंड स्टेट की हम बात कर रहे हैं। ये ये जो है पूरा पूरी तरीके से खाली होगा। अब देखो हुआ क्या कि इसके लास्ट शेल में देखो दो जो हैं वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। तो अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर बचता है ना तो हम लोग उसे बोलते हैं पैरामैग्नेटिक, और अगर इलेक्ट्रॉन अगर कंप्लीटली अगर फिल्ड होता तो हम लोग उसे बोलते हैं सर डायामैग्नेटिक, ठीक है। तो हमारा जो Sulphur है, है ना, जो इसका जो एस टू मॉलिक्यूल्स है, ये हमारा जस्ट जैसा कि ऑक्सीजन जिस तरीके से हमारा एक पैरामैग्नेटिक की तरह बिहेव करता है, वैसे ही ये भी हमारा एक पैरामैग्नेटिक की तरह ही बिहेव करता है। कौन सा, Sulphur एस टू, ठीक है। तो रीज़न आगे बात समझ में कि अगर ऑर्बिटल्स अगर अनपेयर्ड होंगे, ऑर्बिटल्स अगर क्या होंगे, अनपेयर्ड होंगे, तो हमारा वो एक पैरामैग्नेटिक की तरह वर्क करेगा। यही कहानी थी, यही कॉन्सेप्ट था जो कि हमने फर्स्ट वाले चैप्टर में छोड़ दिया था, स्किप कर दिया था। रीज़न क्या था, क्योंकि वो चीज़ें हट गई थी इस वजह से। आ रही बात समझ में? ओके, चलो तो इतना ही मेरे ख्याल से एलोट्रॉपिक फॉर्म हमारा इतना ही, और इससे ज़्यादा और कुछ है नहीं। एक मिनट मेरे को देख लेने दो, इससे ज़्यादा और कुछ है नहीं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप प्रिपेयर कर लो। पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक कौन है, क्या है, कैसा है, ये सब सारी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए, है ना। पैरामैग्नेटिक, ये हमारा पैरामैग्नेटिक है। देखो पैरामैग्नेटिक ऐसे मटेरियल होते हैं ना जो चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे चीज़ों को, क्योंकि भाई इनके बीच खाली जगह है, तो खाली जगह तो खाली खाली खालीपन मतलब शैतान का घर, शैतानी नहीं करनी, चलो जाने दो। तो <laughs> ओके, तो इतनी बात आपको समझ में आ रही। तो ये सब सारी चीज़ें बातें फैक्ट हैं बच्चा लोग, ठीक है। अब इसमें देखो हम आप कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सारी बातें फैक्चुअल बातें हैं ना। अब इस बताओ इसमें क्या किया जा सकता है भाई, साइक्लो एस सिक्स रिंग बोलते हैं तो बोलते हैं, चेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है तो होता है। अब क्या किया जाए, चेयर पे जा करके बैठ जाया जाए, ठीक है बैठ जाते हैं। क्राउन है तो क्राउन को सर पे लगा लिया जाए <laughs> यही तो किया जा सकता है, और क्या किया जा सकता है, ठीक है। चलो तो इतना ही रखते हैं। एलोट्रॉपिक फॉर्म हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे कंपाउंड्स ऑफ Sulphur की, ठीक है। जो Sulphur डाइऑक्साइड है, एनसीईआरटी में बेसिकली आपके पास जो Sulphur डाइऑक्साइड है उसके बाद सल्फ्यूरिक एसिड है, तो हम उन दोनों को डिस्कस करके इस टॉपिक को यानी कि ग्रुप नंबर 16 को करेंगे फिनिश <laughs> और फाइनली हम लोग पहुंचेंगे ग्रुप नंबर 17 पर। देख रहे हो कितना लंबा ये चैप्टर है, बहुत गजब का चैप्टर है। चलो ठीक है, पता नहीं लोग कैसे एक एक घंटे में इसको ख़त्म कर दे रहे हैं। मैंने देखा यूट्यूब पर, मतलब हम ना एक बार सर्च किए कि चलो अच्छा ठीक है एक बार देखते हैं कि ये class twelfth P block elements chemistry, मतलब class twelfth chemistry P block elements. भाई साहब एक घंटे में, एक घंटे में पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश है, समझ रहे हो, समझ रहे हो। हो सकता है शायद वो, वो करा रहे हों, मतलब, अ, वो रिवीजन टाइप सा करा रहे हों, बट अगर रिवीजन टाइप से करा रहे हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो उसमें भूल से ही मत जाना। जो एक घंटा वाला है होता है ना, जो कोर्स होता है, अगर आप पहली बार पढ़ो, मेरी बात ध्यान से सुन लेना, अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो उसमें कभी भी मत जाना, एक घंटे वाले कोर्स में कभी मत जाना। एक घंटे वाले कोर्स में तब जाना जब आपने पहले से सारी चीज़ों को पढ़ लिया है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना आप लोग। हाँ, शॉर्टकट के चक्कर में मत पड़ जाना, ठीक है। चलो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ाई करते रहो बच्चे लोग और अपना ख्याल रखो।